हेलो फ्रेंड्स मैं हूँ अजीस शेक आप देख रहे हैं मुवी स्टॉक मुवी एक्स्प्लेंड चैनल जिस पर आज मैं एक्स्प्लेंड करने वाला हूँ इस पूरी के पूरी वीडियो को देखने के बाद ही पता चलेगा जो की बहुत ही जाता स्पॉलियर से भरी बड़ी है इसलिए इस बात को ध्यान में रखकर आप इस वीडियो को आगे कंटिन्यू कीजिएगा और इसी के साथ साथ एक छोटी सीर्क्वेस भी अब जो की है इस Fellows in the Borderland की कहानी की बात करें तो कहानी का पूरा-पूरा फोकस शीर्यिस के स्टाट में तीन कियाकर प्रकिया जाता है। जिसमें से सीरीज का सबसे लीड करेक्टर अरिसू है जो कि एक गेमर और काफी ज़दा इंटेलिजेंट पोसिन है। जो गेमर रहने के बावजूद भी काफी ज़दा बेवकूप दिखाय गया था। पर यह सीरीज हमें बताती है कि गेमर कितने ज़दा स्मार्ट होते हैं और उनका दिमाग काफी बुरी सिच्वेशन में कैसे चलने लगता है। करके सिच्वेशन रियल लाइफ में भी गेम जैसी हो तो लेकिन अगर रियल लाइफ में देखा जाए तो अरुसू सिर्फ गेमर के हिसाब से ही अपनी पूरी के पूरी जिंदगी काट रहा है जो चीज़ उसके भाई को बिल्कुल भी पसंद नहीं आती और एक टाइम पर तो उसका भाई अरुसू को ये तक कह देता है कि वो इस खांदान में सबसे बड़ा पैरसाइड है लेकिन फिर भी ना चाते हुए अरुसू के भाई ने उसके लिए एक इंटर्व्यू की अरिजमेंट करवाई है जहां जाकर बस उसे इंटर्व्यू देना है और काम पर ल करूबी पर तो करूबी की जॉब अच्छी थी एक बार में लेकिन वहाँ पर बार की ओनर की वाईफ से उसके चक्कर की वज़े से उसे उस जॉब से मार मार कर निकाल दिया जाता है और फिर इस ग्रूप का आखरी मेंबर चोटा है जो अपनी लाइफ में सेलरी काफी कम कम सेलरी लिमी से बी पैसे उसकी माह कर अलमोस सब के सब ले जाती है र-बार किसी नकिसी तरीखे का बहाना लेकर आकर यहानी वह जौटा दिकार 19 उपका नहीं कर रही तिए regional इस बेका ही निए यहि के लिए मिलते हैं और उस मिटिंग में रोड परी इनों की शुरूग हो जाती है जिसके बाद जैसे ही न этим हुग बाहाँ पुलिश से बस्ते हुए बातरों में खुद को बं करते हैं तो वहां से बहुं से बाहर लेकिन शहर के सारे के सारे लोग पूरी तरीकी से गायब हो गये है जो कि इस शो की सबसे बड़ी मिस्टरी है जिसे अभी तक तो फिलाल इसके पहले सीजन में खोला नहीं गया जानी किसे भी नहीं पता कि आरूसोर्स के दोस्त अपने ही शहर में जा फिर दूसे किसी की और ये सारे के सारे रूल्स उन्हें शिबो की नाम की किरेक्टर बताती है जो इस दुनिया में उन से पहले आई है और ये गेम उन लोगों की सच में जान लेता है जिसके बाद वो तीनों डिसाइड करते हैं कि वो लोग इस गेम को नहीं खेलेगे लेकिन फिर सिरूब की उन तीनों को बताती है कि उन लोगों ने गेम में अलरेड़ी इंटर कर लिया है जहां से अगर वो निकलने की कोशिश करेगे तो एक इन्विजिबल लेजर उन लोगों को वही पर मार देगी और गेम में भी वो लोग वैसे ही मरने ही वाले है लेकिन अरिस्यों की रहने की पर उन्हें रिवाड एक नंबर कार्ड का मिलता है और साथ इसाथ तीन दिन का वीजा भी यानि तीन दिन तक वो लोग इस शहर में खूम बिर सकते हैं लेकिन तीन दिन के बाद उन्हें फिर से वीजा को रिन्यू करवाना होगा फिर से ऐसे ही किसी मौत के गेम को खेल कर जिन मेंसे हर एक गेम को पार करने के बाद उन्हें ऐसा ही नंबर का कार्ड मिलता है जिसकी वैल्यू इस शो में कितनी ज़्यादा इंपॉर्डंट है उसके बारे में मैं आगे बात करूँगा और अगर वीजा खतम हो जाता है तो उनका हाल सीरिज में दिखाए गए इसी क कि एक जैक उसके वीजा के खतम होने के बाद उसे मार देती है जानी अगेन इन चारो के लिए सिच्वेशन करो या मरो जैसी है लेकिन अभी तक इस शो में जो कार्ड दिखाए गए है वो कार्ड कोई भी फेस कार्ड नहीं है जानी कि किंग, क्विंग और जोकर जैसे कार् इनके सामने आते हैं वो सारे के सारे नंबर्स के होते हैं और साथ ही साथ हर एक गेम के कार्ड के सिंबल के हिसाब से रूल्स होते हैं जिससे उन्हें पता चलता है कि कौन सा गेम कितना ज्यादा खतरना कि और कौन सा नहीं जिसकी इन्फोर्मेशन उन्हें एक बंदा देता जिनमें डाइमेंट सबसे ज़्याधा खतरना कार्ड है, और उसके अलाबा, हार्ट के कार्ड में किसी ना किसी को धोका देना होता है, और कलब्स के कार्ड में टीम अप करके गिम खिला जाता है और स्पेट्स के कार्ड में ये गेम आपको फिजिकली बहुती ज़्यादा टॉर्चर करता है जिसमें हम हार्ट्स के कार्ड में इन चारों को फसा हुआ दिखते है जिसकी वज़े से हमें पता चलता है कि सिर्िस का atila और main character इन चारों में सर्फ और ओर सिर्फर अरिसू ही है क्योंकि बाकी के तीनों की तीनों इसी गेम मारे जाते है जिनकी मौत का दिमेदार अरिसू हर भारे सुरे के पूरे सीजन में खुद को ही मानता है कि वो इस गेम को जीतना डिजब बिलकुल भी नहीं करता था बलकि इस गेम को करीबू को जीतना चाहिए था लेकिन इस गेम को खेलने से पहले छोटा और शिबूकी के बीच की हमें रिलेशनशिप दिखाई जाती है और इसके अलावा अरिशु और करीबू टीम अप करके एक कलब्स का गेम खेलते है जिस गेम में उन्हें दबीच नाम की कमिनिटी का पता चलता है जो लोग एक साथ इस दुनिया में रहकर सवाइब कर रहे हैं और इन गेम्स को खेलते हैं और वहाँ पर हमें बीच के कुछ मेंबर भी उस गेम को खेलते हुए नजराते है जिन मेंसे सबसे जादा इंट्रस्टिंग क्यरेक्टर शिहिया और अगुनी है जिन मेंसे शिहिया ने अरिजु की स्किल्स को काफी अच्छी तरीके से देखा है कि वो कैसे टीम अप करकर वाकी दूसे लोगों को इस गेम को खेलने में मदद करता है और इसके अलावा हमें यहाँ पर सीरिस की लीड केरेक्टर उजा की भी नजराती है जो हर गेम को अपने हिसाब से खेलकर इस दुन्या में सवाइब कर रही है तो जब पहले करूबू और अरीसी मिलके जब इस गेम को खेलते हैं तो वो लोग डिसाइड कर लेते हैं कि वो लोग इस गेम को खेलने के बाद दबीच की कम्यूनिटी का पता लगाएगे लेकिन वहाँ जाने से पहले उन लोगों को एक और गेम खेलना होता है जिस गेम में अरीसु ही बचकर बाहर निकलता है जिसने अब पूरी तरीके से उमीद छोड़ दी है इस दुनिया में और किसी गेम को खेलने की लेकिन जासुगी के बोलने के बाद वो कद्वेंस हो जाता है इस दुनिया में रहकर गेम खेलने के लिए और ये पता लगाने के लिए कि एक्च्वल में इस गेम का मास्टर माइंड है कौन जिसके लिए उसे बीच जाकर थोड़ी और जानकारी निकलनी होगी लेकिन उसके पहले अरीसू और उसागी एक गेम खेलते हैं क्योंकि उनके वीजा खतम होने वाले हैं और इस गेम में उन्हें अपने गोल पर पहुचना होता है जो गोल एक्चल में वहीं पर खड़ी हुई बस होती है जिसके बारे में उन्हें का आफिल टाइम बात पता चलता है लेकिन जैसे तैसे ये गेम भी वो दोनों मिलकर पार कर लेते हैं और अपने अगले मिशन जानी के बीच पर जाने के लिए निकल परते हैं और इसके अलावा अब उसगी की केरिप्टर की भी बात कर ले तो वह इस गेमको अकेले खेल रही थी और वह अपनी लाइप में भी अपने पिता के स्वैट करने के बाद ऐसी ही अकेली थी और उसके इसी अकेले पन की वज़े से वो आज इस दुनिया में है बल देखा जाए तो ये Borderland किसी Firework के स्टार्ट होने के बाद Players को अपनी इस दुनिया में एंटर करता है पखास करके उन लोगों को जो अपनी असल दुनिया से पूरी तरीके से connection तोड़ देते है तो उशागी भी उनी में से एक है लेकिन उसने यहाँ पर रहकर जीना सीख लिया है जैसी उमीर उसने अब हरी शो को भी दे दी है तो बाते हैं उनके बीच के मिशन पर जहाँ पर वो लोग हाथ में बंदे हुए कुछ बंदों के बैंड को देखकर उनका पीचा करते हैं और जैसे तैसे करकर वीच के पास पहुंचने ही वाले होते है क्योंने किड्नैप कर लिया जाता है और सीधे उन दोनों के वीच के उनर हैटर से मिलाया जाता है जिसने स्मूरे के पूरे वीच को बनाया है और यहाँ पर हर एक शक्स के हाथ में जो बैंड है, वोन प्लेयर्स के नंबर शो करता है, कि कौन इस गेम में कितना जादा बेस्ट और कितना नहीं, और हैटर उन में से सबसे पहली पोजिशन पर आता है, और सेकेंड नंबर पर ओवेज दी अगीनू है, जो हैटर के साथ इ क्लेक्ट हो गए हैं, लेकिन फेस कार्ट बिल्कुल भी नहीं, जो कि अगेंड मिस्ट्री है, क्योंकि फेस कार्ट के लेवल तक अब तक यहाँ पर रह रहे हैं, कोई भी लोग नहीं पहुचे है, यानि कि वो लेवल एक नेक्स स्टेज का है, और शायद इन बाकी सभी ले में रहने के लिए रिपीटली बाकी दूसरे गेम्स भी खेल सकते हैं, जिनकी मदद से उन्हें वीजा मिलेगा, और उसके बाद बाकी दूसरे गेम्स खेल कर वो लो कार्ट को भी जमा कर सकते हैं, जो यहाँ पर हैटर ही कलेक्ट करता है, ताकि वो पूरे के पूरे कार्ट को collect कर कर इस दुन्या से निकल कर जा सके क्यूंके इस game को अकिला शक्स नहीं जीत सकता बलके सभी लोग टीम अफ करके काफी असानी से जीत सकते है जो यहां पर रह रहे बीच के सभी लोग साथ में team करकर अल्मॉस कर ही रहे हैं जिसके बाद हैटर अरेशrásаю से उनके जीते हुए काड्स ले ले लेता है जिसके बाद वह दुनों हैटर की डीन को माँकर उसके गुरूप को सफय जोइंट कर लेते हैं लेकिन इस गुरूप को जोएंट के बाकी दूसरे लेवल पार करने में काफी अच्छी मदद कर सकता है क्योंकि अरिशू की ही मदद से वो लोग इस गेम से जीत कर बाहर निकल कर आ जाते है और उसके बाद चीज या और कोई ना मिलकर ये प्लान बनाते है के अरिशू उनकी मदद कर सकता है हैटर से सारे के सारे कार्ट को चुराने में अगर वो उनके प्लान का हिस्सा बन जाएं थो और उसके बाद को एन अपनी दोस्ती अरिशू और युसूगी से काफी ज़ादा बढ़ाती है और वो उन लोगों को बीच की इंफॉमिशन देती है कि यहाँ पर रहने के लिए उन्हें किन लोगों से पंगे लेने है और किन से नहीं जिनमें से डेफिनिटली अगोनी और निरागी से उन्हें कोसो दूर रहना चाहिए और इसके अलाव अगर उन्हें शक हुआ कि वो लोग उनके इस ग्रूप के साथ में इमानदारी से नहीं रह रहे तो उन्हें मारने की पॉमिशन भी काफी आसानी से मिल जाती है लेकिन वो कोड पूरी तरीके से गलत होता है और अरिजू को पकड़ कर सीधे बंद कर दिया जाता है वो भी बेरैमी से मार कर लेकिन इसी भी चीशिया ने ये पता लगा लिया है कि एक्चल में अगुनी और हैटर अपने काट्स को कहां पर छुपा कर रखते है जो कि एक रेंडियर की पेंडिंग के पीछे होती है जिसे चेशिया काफी आसानी से हासल भी कर लेता है क्योंकि उसने अरिजू को वहाँ पर बस एक ट्रैप में भेजा था ताकि वो पता लगा सके कि असली काट्स कहां पर है जो अब उसे मिल गए है लेकिन जैसी ही चेशिया के ओनी इस बीच से निकलने वाले होते है तो वहाँ पर एक और गेम शुरू हो जाता है जिस गेम का नाम है विच हंट और ये गेम टैन हाट्स कार्ट का है जिसका नाम विच हंट है लेकिन इस game के शुरू होने से पहले बीच पर और भी कुछ होता है जो कि hatter की मौत है जो तब होती है जब hatter किसी game में participant करने जाता है और उसी का मौका चेश्या उठाकर अरिसू को वहाँ पर कार्ट चोरी करने के लिए भेज देता है लेकिन अब किसी को भी नहीं बता कि उस पर चुका है जिसमें से एक जुट तो यही है कि किसे भी एक्च्वल में नहीं पता कि इस game को पूरे cards को collect करने के बाद भी खतम किया जा सकता है या नहीं बलकि hatter ने इस बीच को यहाँ पर राज करने के लिए ही बनाया है ताकि जो वह अपनी असली दुनिया में नहीं कर सका वो यहाँ पर वो कर सके और इतनी जादा ताकत मिल जाने के वज़े से उसका धिमाग खराब हो गया था जिसके बाद उसे अगुनी समझाता भी है कि उसे यह सब नहीं करना चाहिए लेकिन hatter की बात नहीं सुनता जिसके बाद जाकर अगुनी अपने best friend को मार देता है और उसकी मौत के वज़े से अगुनी ने सभी के सभी लोगों को जिम्रेदार समझ लिया है जितने भी लोग बीच पर रहते हैं उन सभी को और जबकि वो अप लीडर बन गया है तो वो अपने लोगों को ओडर भी दे देता है बीच पे रह रहे है सभी लोगों को मारने का क्यांकि वहाँ पर जो गेम शुरू हुआ है उसमें वीच को हंट करना है और यही पता लगाना है कि उन लोगों के बीच पीच भीच कौन है और किसने मुमोका को मारा है जिसकी मौत का पता लगाने का जिम्मा पहना को दिया जाता है क्योंकि वो फॉरंसीक एक्सपर्ट है ज उसे पूरी तरीके से हारा हुआ मैसेज करवाता है जिसके बाद अगुनी अपनी दोस की मौत की गिल्ड की वज़े से खुद को ही वीज बताना शुरू कर देता है लेकिन बाद में जो मैंने आपको डीटेल दी अरीसु लोगों के सामने वही रखकर अगुनी को मरने से बच डीलर है या फिर वो इस गेम को कंट्रोल कर रही थी जिसके बाद उन्हें पता चलता है कि मौमो के एक्च्वल में किसी के कहने पर इस गेम को डेवलप कर रही थी और कभी कभी वो लोगों के साथ मिलकर उस गेम को भी खेल रही थी लेकिन बाद में उसे लगा तो वो बहुती जल्दी निकल जाते हैं लेकिन वहां पर शीहिया और कुनाई भी पहुंचते हैं क्योंकि शीहिया ने इसके पहले जब अरीशु के साथ टीम अप करकर एक गेम को खेला था जहां वो दोनों पहली बार मिले थे तो वहां पर उस गंच चलाती हुई औरत के पास से एक अजीब तरीके की ड्राइंग मिलती है जिसे सॉल्ब करने के बाद उसे पता चलता है कि ये रेल्वे ट्रैक्स है जिने फॉलो करकर वो अपनी डेस्टिनेशन पर पहुँच सकता है यानि के एड़कौटर या फिर आप उसे बेस कहलो और इसके अलावा कुनाई की बैक छोड़ कर चला जाता है और जब वो हस्पिडिन में अपनी माँ को मिलता है तो उसकी माँ उसे कहती है कि वो अब उनकी बीटी लग रही है जिससे के हमें कुनाई की भी स्टोरी अच्छी तरही से पता चलती है कि कुनाई का कनेक्शन अपनी माँ से कितना जादा अच्छा जिनकी देट के बाद वो अकेले पड़ गई और बॉर्डर लेंड की इस दुनिया में आ गई और यही नहीं निगारी जैसे इविल केरेक्टर की भी बैक स्टोरी हमें दिखाई जाती है जो इस दुनिया में तो इविल है लेकिन असल दुनिया में उसे काफी जादा बुली क जाता था जिसकी वजए से वो इस दुनिया में इतना जादा खतरनाक बन गया है और सी के साथ-साथ लाज्ज बॉस की स्टोरी में भी हमें पता चलता है कि वो जादा तर तर तो लोगों के साथ मेल जोन बढ़ा कर बिल्कुल भी नहीं रखता था लेकिन इस दुनिया में वह काफी जाते डेडली था यानि देखा जाए तो ये गेम किसी ना किसी तरीके से ऐसे mentalistic लोगों को बहुत ही जाता strong बनाता था और उन्हें इस दुनिया में जीने की उमीद देता जो की गलत है लेकिन अब जो भी हो LS की borderline की ये दुनिया कुछ इसी तरीके से work करती है जिसके end में फिर जब रास खोले जाते हैं जैसे कि उस base पर जब वो चारों पहुचते हैं तो वो लोग नोटिस करते हैं कि इस base के सारे के सारे लोग उसी laser की गिरने के वज़े से मारे गए है यानि कहीं न कहीं वो सभी लोग अपने इस game को set करने में नाकाम हुए जिनका यहाँ पर काम सभी players पर नज़र रखकर ये चेक करना था कि वो लोग अपने काम को सही तरीके से कर भी रहे है या नहीं और साती साथ इस base में उन players पर betting भी चलती थी जिसके बारे में गेंग जादा detail नहीं दी गई लेकिन अगर उन details की बात करें तो इस show के second episode में सीवो की जब Arisu और उसके दोस्तों के साथ बैठी होती है तो वो यहीं बताती है कि यूरोप में किसी तरीके की VR technology को develop किया गया है और शायद हो सकता है कि उसी interview में ये लोग गए होगे क्योंकि Arisu के दोने के दोनों दोस्त अपनी job से खुश नहीं थे और शायद उस company में जाने के बाद उनके दिमाग को पूरी तरीके से इस दुनिया में दाल दिया गया और उनकी body असल दुनिया में ही है अब याद रही ये detail में आपको manga से बिल्कुल हट कर दे रहा हूँ क्योंकि manga में story काफी ज़्यादा लग है और बात है इसकी end की story पर जानी के second level पर जहाँ पर second level के introduce मीरा करवाती है जो beach के board की member थी और एक हिसाब से उसके यहाँ पर देखकर I mean screen पर देखकर ये बात तो शोर है कि मीरा heart queen है तो वो वहाँ पर face card को introduce करवाती है जानी के next level को जिसके बाद सारे के सारे शहर में face card के promo को शुरू कर दिया जाता है और जी हाँ इसके पहले season को खतम जानी कि अब second season में क्या होगा वो एक काफी बड़ी mystery है तो अगर आपको वो mystery के थोड़े बहुत clue चाहिए तो definitely मैं आपके यहाँ पर दूँगा लेकिन उसके लिए major spoiler warning क्योंकि ये detail manga से related है जिसकी comic अभी भी ongoing चल रही है जानी कि जितनी महनत अरिजू का character इस दुनिया से निकलने में करेगा उसके बाद manga के हिसाब से वो उस दुनिया में फिर से फसने वाला है वो भी तब जब उसकी वाइफ उसागी बच्चे को डिलिवर कर रही होगी तो जानी कि अभी की मांगा में अरिजू का mission पनी वाइ जानी के जोकर करता है जी हाँ जोकर जोकी एक गौड है और वो मांगा में कुछ इस तरीके का दिखता है तो मांगा की दुनिया में जोकर यानी के इस गौड का काम लोगों की सोल को उनके सही रास्ते पर ले जाने का है लेकिन मरने के बाद जिसे अगर mythology के किसी Greek गौड के जाए तो वो गौड चैरान होगा जिसका काम कुछ इसी तरीके का होता है और हाँ इस character की जहलक हमने clash of the titans फिल्म में भी देखी है लेकिन अब मांगा में ये गौड लोगों की सोल के साथ मैं इसे क्यों खेल रहा है उसकी बात करते है क्योंकि मांगा की कॉमिक में जिपैन होगे जाफरी बस उन्हें इस तरेक के तोरपा दाला होगा जिसकी डीटेल में आपको पहले ही दी है कि वो एक celebration है प्लेयर्स के इस गेम में आने का क्योंकि मेरे इसाब से मुझे लगता है कि गेम की स्टोरी को मांगा से अडप्ट तो किया गया है लेकिन जोकर के एंगल क को इस सीरीज में बदला जाएगा जैनि कि उसी डी आर की टेकनोलोजी के हिसाब से तो इससे एक वाले बात भी साफ होती है कि मीटेयर के concept को भी हटा दिया जाएगा अब बस एक theory है जिस पर मैं तो कोई confirmation नहीं दे रहा क्योंकि शो मांगा की comic book से बहुत जादा अलग है य उसका अगला कतम क्या होगा उसका पता तो हमें सीजन टू में ही चलेगा और हाँ सीरीज के बाकी सभी characters का भी जिने लेकर अब आपकी क्या राय है उस बारे में मुझे comment करकर जरूर बताईएगा और साथ ही साथ अगर आपको मेरी मैनेच ज़रा सभी पसंद आई है तो मेर motivation मिलती रहे इस टाइप की तगड़ी सी वीडियो बनाने में इसलिए like करना तो बिल्कुल भी मत भूलिए और अब चलिए खतम करते हैं वीडियो को यहीं पर मैं हूँ अजीज शेख आप देख रहे थे movie stock movie explain channel जिससे अगर आपने अभी तक सबस्क्राइब नहीं किया है त तब तक के लिए आप मेरे चैनल के बागी दूसे वीडियो को एंजॉई कीजिए और तिल देन बाई